बच्चों, आप जानते हैं कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड ये गैस CO2 के नाम से विद्यमान है। ये गैस क्या कार्य करती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होती है, जैसे सूर्य की ऊर्जा के माध्यम से जो क्लोरोफिल युक्त जो पौधे होते हैं, ये फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के माध्यम से ऊर्जा प्राप्त कर भोजन बनाते हैं। और ये जो भोजन बनाते हैं, इसमें कार्बन यौगिक महत्वपूर्ण होते हैं। ये जो कार्बन यौगिक होते हैं, ये भोजन बना करके वनस्पति का विकास करते हैं। वनस्पति जब विकसित होती है तो कुछ जीवित प्राणी जो होती है वो इन वनस्पतियों से ग्लूकोज प्राप्त करते हैं, इन वनस्पतियों को ये खाते हैं। वनस्पतियों को ये ग्रहण करते हैं और ग्रहण जो करते हैं तो इसमें दो प्रकार से ये ग्लूकोज प्राप्त करते हैं। एक तो श्वसन की क्रिया के माध्यम से और दूसरा जो है ये विघटन की क्रिया भी इसमें सम्मिलित होती है। और उसके बाद ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है, ये पुनः विघटन जब इनका होता है तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में वायुमंडल में समाहित हो जाते हैं। दूसरी जो क्रिया होती है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये शल्की के रूप में चूना पत्थर के जो विभिन्न जीव होते हैं, ये जीव शैल, चूना पत्थर क्या है, एक प्रकार की चट्टान हम इसको पृथ्वी पर कहते हैं। और वास्तव में ये क्या होते हैं, ये कैल्शियम कार्बोनेट के रूप में ये विद्यमान होते हैं। ये छोटे-छोटे समुद्रों में पाए जाने वाले जीव जैसे कि सीप होता है, शंख होता है, कौड़ी होते हैं, ऐसे जो सूक्ष्म जीव होते हैं, इन जीवों में ये चूना पत्थर विद्यमान होता है। इनका जो कवच होता है इसमें ये चूना पत्थर पाया जाता है। जब ये जीव मृत हो जाते हैं तो इनका डिपोजिशन क्या होता है, समुद्र के तली में हो जाता है। लेकिन बच्चों, आपने पढ़ा है कि जब प्लेटें सरकती है, प्लेटों का सरकना होने के कारण जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो ज्वालामुखी उद्गार के साथ इसमें यहाँ पर जो डिपॉजिट बहुत से चूना पत्थर के जो पदार्थ है या चूना युक्त जो शल्की है, ये शल्की इस उद्गार के साथ बाहर निकल आती है। और बाहर निकल आने के साथ ही बाहर में चूना पत्थर का जमाव होता है, जिसका धीरे धीरे अपक्षय होता है और पुनः ये अपक्षित जो मिट्टी वाले क्षेत्र होते हैं, इसमें वनस्पति का विकास होकर के ये पुनः कार्ब, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में परिणित होता है। या फिर जब ज्वालामुखी उद्गार के साथ कई प्रकार की गैसें बाहर आती है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड प्रमुख गैस होती है और ये वातावरण में पुनः जाकर के समा जाती है। तीसरा स्वरूप वह होता है कि जब यानी कार्बन डाइऑक्साइड हम यहाँ पर देखते हैं जो कार्बन यौगिक के रूप में पहले पादप के रूप में था और इसका पृथ्वी पर जमाव हुआ है। ये जमाव दो रूपों में हमें देखने को मिलता है, एक तो कोयले के रूप में और दूसरा पेट्रोलियम के रूप में। जब इन पदार्थों का दहन होता है, कोयले को जब जलाया जाता है या पेट्रोलियम पदार्थ विभिन्न प्रकार के उद्योगों में या परिवहन के साधनों के माध्यम से जब इनका दहन होता है तो इससे निकलने वाली गैसें जो है ये कार्बन डाइऑक्साइड होती है, जो कि पुनः वातावरण में जाकर के समा जाती है। तो इस प्रकार से वातावरण से प्राप्त कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से, जीवों के ग्रहण करने के माध्यम से अथवा कार्बन यौगिक में कोयला और पेट्रोलियम के माध्यम से या चूना पत्थर के माध्यम से पुनः जाकर के कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है ये वातावरण में समा जाती है। तो इस प्रकार से एक चक्र पूरा होता है जिसे हम कार्बन चक्र कहते हैं। दूसरा जो चक्र है ये है ऑक्सीजन चक्र। इसे O2 gas के नाम से भी जाना जाता है। बच्चों, आप जानते हैं कि जो ऑक्सीजन गैस है हमारे वायुमंडल में लगभग 21 प्रतिशत क्षेत्र में पाई जाती है। यह ऑक्सीजन वायुमंडल के अलावा जो हमारे वातावरण में है तो जल में घुलित रूप में ऑक्सीजन मिलती है। उसके अलावा जीवाश्म में, जैसे चूना पत्थर में ऑक्सीजन पाया जाता है, चट्टानी क्षेत्र में ऑक्सीजन मिलता है। ऑक्सीजन जो होता है ये आणविक ऑक्सीजन जो होता है, इसे O2 के नाम से हम जानते हैं। ऑक्सीजन के जो यौगिक रूप होते हैं, इसमें H2O, CO2, CaCO2, CaCO3 या कार्बोहाइड्रेट या फिर स्टार्च या वसा के रूप में हमें ऑक्सीजन देखने को मिलता है। सामान्य रूप से जीवों में जो ऑक्सीजन का अभिसरण होता है, उसके कारण ऑक्सीजन का बारंबार उपयोग होने लगता है और इसे ही हम ऑक्सीजन चक्र कहते हैं। ये चक्र कैसे संपन्न होता है? सामान्य रूप से आप देखते हैं ऑक्सीजन का तीन प्रकार से उपयोग होता है। पहला जो है यह है दहन की क्रिया में। जब जलने की प्रक्रिया होती है तो बिना ऑक्सीजन के आग नहीं लगती, तो जलने में ऑक्सीजन का उपयोग होता है। दूसरा जो है ओजोन पर्वत का जो निर्माण होता है उसमें भी ऑक्सीजन की मात्रा लगती है। और तीसरी जो प्रक्रिया होती है ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया या ऑक्सीकरण की प्रक्रिया। जैसे आप देखते हैं कि जंग लगना लोहे में, ये जंग लगने की प्रक्रिया क्या है? ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है। तो ऐसे ऑक्सीजन के तीन रूप होते हैं। ये ऑक्सीजन वातावरण में पाया जाता है, इसे हम O2 के नाम से जानते हैं। अब इसका चक्र देखिए। ऑक्सीजन हमारे लिए श्वासोच्छ्वास के लिए श्वसन की जो प्रक्रिया होती है, इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन जो है वो हमारे शरीर के तंतु कणिका में विद्यमान होता है। ये जो ऑक्सीजन होता है इसे श्वसन प्रक्रिया में वनस्पति और प्राणी दोनों ही इसका उपयोग करते हैं। जब वनस्पति इसका उपयोग करता है तो वह CO2 बन जाती है, जबकि जब अन्य जैव जंतु या प्राणी जगत इसका उपयोग करता है तो वह H2O बनता है। और यही जब CO2 या H2O जो होता है, ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया किससे होती है? सूर्य से जो ऊर्जा प्राप्त होती है और उसमें CO2 या H2O का समायोजन होता है तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। पौधे भोजन बनाते हैं और इससे इसका प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और इसके माध्यम से ऑक्सीजन का जो उत्सर्जन होता है, यह उत्सर्जन पुनः वातावरण में जा कर के समा जाता है और ऑक्सीजन जो है ये वातावरण को पुनः प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से एक ऑक्सीजन का जो चक्र होता है, इस चक्र में दो प्रकार की क्रियाएँ होती है, एक जैविक क्रिया और दूसरी अजैविक क्रिया। जैविक क्रिया के अंतर्गत पहले प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है और उसमें ऑक्सीजन की निर्मित होती है। दूसरी श्वसन की प्रक्रिया होती है और तीसरी प्रक्रिया जो होती है विघटन की होती है, यानी श्वसन और विघटन ये दोनों में ऑक्सीजन का उपयोग होता है। दूसरी जो अजैविक क्रिया है, अजैविक क्रिया जैसे मैंने आपको बताया इसके तीन प्रकार के उपयोग होते हैं। दहन में, फिर ओजोन परत के निर्माण, उसका जो रिपेयरिंग होती है उसके लिए भी ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, और तीसरी प्रक्रिया ऑक्सीकरण की होती है। तो ऑक्सीजन का जो चक्र होता है जिसमें श्वसन, श्वसन से CO2 और H2O का निर्माण, इससे पुनः प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया और उससे प्रकाश संश्लेषण से ऑक्सीजन की निर्मित, यानी वायुमंडल में ऑक्सीजन का पुनः विलीन हो जाना, ये एक चक्र के रूप में चलता रहता है। इसे हम ऑक्सीजन चक्र कहते हैं। तीसरा प्रमुख चक्र है नाइट्रोजन चक्र। नाइट्रोजन चक्र में क्या है कि नाइट्रोजन को हम प्रत्यक्ष रूप से ग्रहण नहीं कर सकते, नाइट्रोजन गैस को हम प्रत्यक्ष रूप से नहीं ले सकते, किंतु नाइट्रोजन विभिन्न यौगिकों के माध्यम से हम इसे ग्रहण करते हैं। नाइट्रोजन चक्र में सबसे पहली प्रक्रिया होती है नाइट्रोजन का स्थिरीकरण। नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है, इसे राइजोबिथम नाम का एक बैक्टीरिया जो होता है वो नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में सक्रिय होता है और नाइट्रोजन को वह अमोनिया ज़मीन के भीतर में जब नाइट्रोजन गैस मिट्टी में आकर के मिलती है तो ज़मीन के भीतर में नाइट्रोजन का अमोनिया या अमोनियन में परिवर्तन होता है। अमोनिया या अमोनियम जो होती है ये जीवों के लिए बहुत जहरीला होता है, जीव इसका उपयोग नहीं करते, लेकिन इस अमोनिया के माध्यम से नाइट्रीकरण की प्रक्रिया होती है। पहली प्रक्रिया क्या होती है? नाइट्रोजन का स्थिरीकरण, और स्थिरीकरण से अमोनिया का निर्माण होता है। दूसरी जो प्रक्रिया होती है वो नाइट्रीकरण की प्रक्रिया होती है। नाइट्रीकरण की जो प्रक्रिया होती है इसमें दो रूप इसके निर्मित होते हैं, एक तो नाइट्राइट और दूसरा नाइट्रेट। नाइट्राइट क्या है? तो नाइट्राइट कई बार ऐसा होता है बच्चों, जब आकाश में बिजली कड़कती है ना ज़ोर से, तो इस बिजली के कड़कने से जो ऊर्जा उत्पन्न होती है, इस ऊर्जा के माध्यम से भी नाइट्राइट या अमोनिया का निर्माण होता है। ये बिजली का कड़कना भी नाइट्राइट को विकसित करता है और नाइट्राइट जब विकसित होता है तो इससे अमोनिया का जो स्वांगीकरण हम इसे कहते हैं या स्वीकार करना, अमोनिया स्वीकार कर लेती है किस चीज़ को? अमोनिया का मिट्टी जो होता है इसे मिट्टी इसको ग्रहण करती है और इसके ग्रहण करने से जो फल्ली वाले पादप होते हैं ना, जैसे मूंगफली है या दलहन फसलें हैं जिसमें दो दल होते हैं, द्विदल इसे कहते हैं, ये फलियां होती है। ये फली वाले जो फसल होती है इनके जड़ों में ये जो नाइट्रोजन का जो स्वांगीकरण होता है उसके बाद ये जड़ों तक पहुंचता है नाइट्रोजन, और इसमें प्रोटीन के जंतुओं का विकास होता है, यानी नाइट्रोजन से प्रोटीन बनता है। और ये जो प्रोटीन बनते हैं इसमें इससे अमोनीकरण की प्रक्रिया संपन्न होती है। ये अमोनीकरण क्या है? जीव जंतु या पादप ये जब मृत होते हैं, मर जाते हैं, तो इनका जो अपशिष्ट होता है इससे कार्बनिक नाइट्रोजन से युक्त जो मिट्टी में ये मिल जाते हैं और इससे छोटे-छोटे फंगाई या बैक्टीरिया का निर्माण होता है। और यही जो फंगाई और बैक्टीरिया होती है ये फिर से जो स्वांगीकरण की जो प्रक्रिया होती है इसको अमोनिया में बदल देती है, यानी अमोनिया से फिर से नाइट्रीकरण की प्रक्रिया होगी जिसमें नाइट्राइट या नाइट्रेट बनेंगे। तो यहाँ पर हमारा चक्र जो है अमोनिया से अमोनिया तक हुआ, लेकिन <coughs> यहाँ पर <clears throat> जब अमोनीकरण होता है तो अमोनीकरण के बाद विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया होती है। और विनाइट्रीकरण क्या है? नाइट्रेट का वायु के रूप में पुनः नाइट्रोजन में परिवर्तन हो जाना, ये प्रक्रिया विनाइट्रीकरण की कहलाती है। ये विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया में छोटे-छोटे जो बैक्टीरिया होते हैं, ये बैक्टीरिया सक्रिय होते हैं और इस प्रकार की जो प्रक्रिया होती है ये अवायनीय स्थिति में, अवायनीय परिस्थितियाँ जो होती है ये बैक्टीरियों के माध्यम से विकसित होती है। और इस परिस्थिति में ऑक्सीजन का उपयोग होता है और इससे पुनः जो नाइट्रोजन गैस के रूप में वातावरण में नाइट्रोजन चला जाता है। तो ये जो नाइट्रोजन का एक जो चक्र होता है, इस चक्र में एक बार फिर से इसको देख लीजिए क्या हो रहा है कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण हो रहा है। स्थिरीकरण के बाद इसका नाइट्रीकरण होता है, क्योंकि स्थिरीकरण में जो अमोनिया बनता है ये अमोनिया काफ़ी जीवों के लिए जहरीला होता है, लेकिन जब इसका नाइट्रीकरण होता है इसमें नाइट्रेट या नाइट्राइट का विकास होता है और यह नाइट्राइट के कारण आ, सबसे पहले जो स्वांगीकरण यानी अमोनिया को स्वीकार करना, नाइट्रोजन को स्वीकार करने की जो प्रक्रिया मिट्टी इसको ग्रहण करती है और आ, प्रोटीन वाले जो पदार्थ होते हैं इसकी जड़ों में ये पहुंच जाता है। इसके बाद इसका अमोनीकरण होता है। जीव जंतु जो मर जाते हैं तो मरने के बाद ये फिर से अमोनिया में बदल जाते हैं, या फिर जो ये अमोनीकरण के बाद विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया होती है और विनाइट्रीकरण में ऑक्सीजन का उपयोग करके जो कुछ बैक्टीरिया होते हैं ये अवायनीय स्थितियों का विकास करते हैं और उसके कारण नाइट्रोजन जो होता है पुनः एक बार वायुमंडल में जा कर के नाइट्रोजन बन करके समाप्त हो जाता है। तो इस प्रकार से यह जो एक चक्र है ये पूरा होता है। इसमें बिजली के कड़कने से भी नाइट्रोजन का अमोनिया के रूप में और फिर नाइट्राइट के रूप में परिवर्तन होता है और फिर से वह जो विनाइट्रीकरण के माध्यम से वायुमंडल में नाइट्रोजन के रूप में चला जाता है। तो ये तो नाइट्रोजन का एक सामान्य चक्र हुआ। आगे हम देखेंगे पारिस्थितिकी संतुलन। संतुलन क्या है बच्चों?
वातावरण में जितने प्रकार के जीव विकसित होते हैं, प्रकृति इन जीवों का उतना ही विकास करती है जितने की प्रकृति में भोजन, जल को देने की क्षमता होती है। उतने ही जीव विकसित होंगे जिसमें प्रकृति में वो भोजन प्राप्त कर सके, वो जल प्राप्त कर सके और उनका विकास हो सके। लेकिन इसमें हम देखते हैं कि जो छोटे छोटे जीव होते हैं, ये कम भोजन प्राप्त करते हैं, इन्हें कम भोजन की आवश्यकता होती है, तो इनकी संख्या बहुतायत तेजी से बढ़ती है। लेकिन जो बड़े जीव होते हैं, इनका प्रजनन कम होता है, इनकी संख्या कम विकसित होती है। और दूसरा जो तत्व होता है कि प्रकृति में जो जीव उत्पन्न होते हैं, ये जीव कुछ वनस्पति को ग्रहण करते हैं। वनस्पति क्या है? एक उत्पादक है और वनस्पति को ग्रहण करके कुछ जीव उस पर निर्भर होते हैं, ये उपभोक्ता होते हैं। उत्पादक पर उपभोक्ता निर्भर होते हैं। उपभोक्ता पर द्वितीयक उपभोक्ता जो इन जीवों को खा करके जीवित रहते हैं। लेकिन जो उत्पादक होते हैं इनका भी कई बार अपघटन हो जाता है, इनका उपभोग होना आवश्यक नहीं है। उत्पादक का प्रत्यक्ष अपघटन हो जाता है और अपघटन होने के बाद ये पुनः जो है वातावरण में समायोजित होते हैं। दूसरा जो प्राथमिक उपभोक्ता है, द्वितीयक उपभोक्ता है या तृतीयक उपभोक्ता, ये क्रमशः एक दूसरे को आहार बनाते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता द्वितीयक को आहार बनाता है, द्वितीयक उपभोक्ता तृतीयक उपभोक्ता को आहार बनाता है। लेकिन प्रत्येक उपभोक्ता का व्यक्तिगत अपघटन या विघटन भी होता है और ये क्रमशः जब एक दूसरे को आहार बनाते हैं तो छोटे जीवों को बड़े जीव खाते हैं, जिससे छोटे जीवों की जो वृहत मात्रा में जो प्रजनन हो रहा है वो बड़े जीवों के लिए वो आहार बन जाता है। और बड़े जीव जो मांसाहारी होते हैं उनको भी और भी जो वृहत मांसाहारी जीव होते हैं वो इन बड़े जीवों को खा करके रहते हैं। लेकिन कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जो अपघटक को खाकर ही जिंदा होते हैं, जैसे कौवे और बाज। तो मरने के बाद कुछ जीव इनको खा लेते हैं और कुछ मरने के बाद उनमें कई प्रकार के बैक्टीरिया और कई प्रकार के छोटे-छोटे फंगाई जैसे जीवाश्म होते ये इसमें विकसित होते हैं और वो इनको खा करके पुनः इन्हें मिट्टी में मिला देते हैं। पुनः इनकी मिट्टी के रूप में निर्मिति होती है। तो इस प्रकार से प्रकृति जो होती है ये उत्पादन और उपभोक्ता के माध्यम से अपने आप को संतुलित करती रहती है और इस संतुलन का एक चक्र चलता रहता है। इसे हम पारिस्थितिकी संतुलन कहते हैं। लेकिन बच्चों, हम वर्तमान में देख रहे हैं कि मानव ने अपनी बुद्धि के आधार पर बहुत सी जगह पे प्रकृति के संतुलन को बिगाड़ दिया है। उसने उन क्षेत्रों में कृषि की जहाँ पर कृषि नहीं हो रही थी, वहाँ पर हरितगृह प्रभाव के माध्यम से कृषि का कार्य संपन्न किया, या फिर बड़े-बड़े वृहद पर्वत है उनको तोड़ करके वहाँ सुरंग बना दी। उसने अपने लिए तो काफ़ी विकास किया, लेकिन उस क्षेत्र की प्रकृति को नष्ट किया। और छोटा सा भी यदि कोई चीज़ जो होता है उसका बिगड़ जाता उसका स्वरूप, तब क्या होता है, वहाँ का पूरा जो इकोसिस्टम है यह प्रभावित होता है। मानव को जब भोज्य पदार्थ के रूप में अनाज कम पड़ रहा है तो वह जीवों का शिकार कर रहा है। उन जीवों के शिकार से प्रकृति का जो संतुलन है यह बिगड़ता चला जा रहा है। और अब हम जीवों को सुरक्षित और संरक्षित करने के लिए कई प्रयास में लगे हैं। तो जैव विविधता का होना, प्रकृति को संतुलित करना, ये पारिस्थितिकी को संतुलित करना, यह प्रकृति के अनुकूलन होगा। यदि हम इसका किसी भी प्रकार से विनाश करें तो प्रकृति का विनाश तो होगा ही, साथ ही हमारे जीवन का विनाश भी अवश्यंभावी है।